हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त राकेश अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अक्सर मैं आपको टायर से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो लेकर आता रहता हूं। आज की ये वीडियो भी आपके लिए दोस्तों बहुत ख़ास होगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ब्रिजस्टोन टायर्स की Warranty, Unconditional Warranty के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अक्सर आप देखते होंगे जब भी आपके टायर में किसी भी तरीके से प्रॉब्लम आती होगी, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, आपको ये नहीं समझ में आता है कि इस टायर का क्लेम हम कहाँ पर कराएं, कैसे कराएं, जो है किस कंडीशन में हमारा क्लेम होगा, किस डीलर से होगा। तो, तो एक एक डाउट आपका ब्रिजस्टोन टायर्स से के क्लेम से रिलेटेड आप आज आपका क्लियर हो जाएगा। मैं यही कहूँगा, आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए इसे लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों, मैं आपको ब्रिजस्टोन टायर्स के बारे में बताना चाहता हूं कि ब्रिजस्टोन टायर जापानीज ब्रांड है, इंडियन मार्केट में बहुत ही तेज़ी से रन कर रहा है, बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रहा है। इंडियन मार्केट में नंबर वन टायर ब्रांड है ब्रिजस्टोन कंपनी। दोस्तों, ब्रिजस्टोन कंपनी के अगर टायर्स की मैं बात करूं, ब्रिजस्टोन कंपनी ने अपने टायर्स पर कंडीशनल Warranty के साथ साथ Unconditional Warranty भी लागू की है। कंडीशनल Warranty, Unconditional Warranty. दोस्तों, जो कंडीशनल Warranty होती है इसमें टायर की मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट से रिलेटेड अगर आपके टायर में किसी भी तरीके से कोई डिफेक्ट आता है, उस कंडीशन में उस पर कंपनी सुनवाई करती है, उसमें क्लेम करके आपको चेंज करके नया दे देती है। लेकिन दोस्तों, ब्रिजस्टोन टायर्स की एक ऐसी कंडीशन के बारे में आपको बताना चाहता हूं जो Unconditional Warranty के नाम से आता है। Unconditional Warranty बहुत बड़ी टायर ट्रेड की सर्विस है। ब्रिजस्टोन कंपनी ने भी बहुत सारी कंपनियां इंडियन मार्केट में रन करने, करने वाली अपने टायर्स पर Unconditional Warranty लागू की है। उसी में एक हमारी ब्रिजस्टोन कंपनी भी है जो अपने टायर्स पर Unconditional Warranty लागू की है। ये सितंबर 2019 से ही लागू है। दोस्तों, Unconditional Warranty का मतलब होता है विदाउट, बिना किसी शर्त के, विदाउट एनी कंडीशन, बिना किसी शर्त के अगर आपका टायर डैमेज होता है, क्षतिग्रस्त होता है, उस कंडीशन में भी कंपनी आपके टायर को रिप्लेस करके नया दे देती है। ये Unconditional Warranty होती है दोस्तों। लेकिन बहुत सारे ऐसे हमारे भाई हैं, बहुत सारे ऐसे हमारे यूजर्स हैं जिनको पूरी तरीके से Unconditional Warranty के बारे में नहीं मालूम होता है। उनका टायर डैमेज हो जाता है, कट जाता है, फट जाता है, वो टायर अपना उनका वेस्ट हो जाता है, फेंक देते हैं टायर, फिर से नया टायर परचेज करते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा, एक लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों अगर पसंद आए तो। मैं आपको बताऊं दोस्तों, ब्रिजस्टोन कंपनी ने जो अपने टायर्स पर Unconditional Warranty लाई है, ये तीन साल तक लागू होती है, सिक्सटी परसेंट गोटी की घिसाई तक लागू होती है। अनकंडीशनल का मतलब होता है कि टायर आपका किसी भी ऑब्जेक्ट से टकरा कर डैमेज होता है, किसी कांच से, किसी पत्थर से, किसी शीशा से, किसी सरिया से, किसी मेटल के टुकड़े से, या डिवाइडर से टकरा कर, इस कंडीशन में भी कंपनी आपके टायर को चेंज करके नया दे देती है। ये ब्रिजस्टोन टायर्स की unconditional Warranty होती है। दोस्तों, जब भी आप unconditional Warranty के अंतर्गत अपने टायर्स को चेंज कराने जाते हैं, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी टायर हो ब्रिजस्टोन कंपनी का आप उठाइए लेकर जाइए किसी डीलर के पास या कंपनी में चेंज करा लीजिए, ऐसा नहीं है। कुछ कंडीशंस होती हैं इसके लिए भी, इसका भी अपना एक जो है क्राइटेरिया है, इसका भी अपना एक पॉलिसी होती है। दोस्तों, आपको मैं बताऊं किन टायर का आप unconditional Warranty के अंतर्गत क्लेम ले सकते हैं, किन टायर्स का unconditional Warranty के अंतर्गत क्लेम नहीं ले सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊं, जो टायर्स आपकी गाड़ी के साथ लगकर आते हैं, OEM fitment, उसको बोलते हैं ओरिजिनल इक्विपमेंट फिटिंग टायर, जो आपकी गाड़ी के साथ ब्रिजस्टोन के टायर लगकर आते हैं, फिटिंग होकर आते हैं, उन टायरों पर कंपनी ने किसी भी तरीके से unconditional Warranty नहीं दी है। किसी भी पैटर्न का ब्रिजस्टोन का टायर क्यों ना हो, अगर गाड़ी के साथ लग कर आया हुआ टायर आपका डैमेज हुआ है, कटा है, फटा है, वो टायर unconditional Warranty के अंतर्गत नहीं चेंज होता है। जो टायर आप किसी डीलर से परचेज करते हैं ब्रिजस्टोन का, इकोपिया सीरीज़ को छोड़कर एक टायर कंपनी का ऐसा सीरीज़ आज भी है जो इकोपिया सीरीज़ होते हैं, उसमें इकोपिया सीरीज़ के जितने भी टायर होते हैं, चाहे कोई छोटा टायर हो चाहे बड़ा टायर हो, उन टायरों में भी कटने फटने डैमेज होने की कंपनी किसी भी तरीके से कोई Warranty नहीं देती है। इन टायरों पर जो आपके OEM tyre हैं और इकोपिया सीरीज़ का जो टायर है, केवल मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट की ही Warranty इसमें होती है, फूलने, चिटकने, तार निकलने की। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊं, unconditional Warranty जब भी आप कोई टायर अपना परचेज़ करिए किसी डीलर से, आप कोशिश यही करिए कि आपका टायर किसी सिलेक्ट डीलर से ही परचेज़ हो या कहीं से भी आप परचेज़ कर रहे हो, आपके टायर्स का Warranty रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवाइए। अगर आपके टायर का Warranty रजिस्ट्रेशन नहीं है, आप अपने टायर्स का unconditional Warranty में क्लेम नहीं ले सकिएगा, क्योंकि कंपनी की ये पॉलिसी है, जब आप टायर परचेज करते हैं किसी दुकानदार से, दुकानदार वो शॉपकीपर आपका नाम, मोबाइल नंबर, गाड़ी नंबर, आपकी पूरी डिटेल, टायर का 11 डिजिट का सीरियल नंबर होता है दोस्तों, कंपनी के साइट पर, कंपनी के एप्लीकेशन पर पूरा सबमिट करता है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है टायर का, और आप वहीं से unconditional Warranty के लिए तीन साल तक ऑल ओवर इंडिया वैलिड हो जाते हैं। जो unconditional Warranty है दोस्तों, ये नहीं है कि आप जो है जहाँ से टायर परचेज किए हैं वहीं से ले सकते हैं, ये ऑल ओवर इंडिया के लिए होता है। और सबसे बड़ी बात ये है, आप देखते हो होंगे जो अदर कंपनियों की कंडीशनल या अनकंडीशनल Warranty होती है, उसमें बहुत समय लगता है, कंपनी के इंजीनियर आते हैं, चेक करते हैं, उसके बाद डिप्रिसिएशन का चार्ज आपको बताते हैं, तब आपका क्लेम होता है। लेकिन ब्रिजस्टोन टायर्स में ऐसा नहीं है, ये ऑन the spot वाली सर्विस है। ऑल ओवर इंडिया आप कहीं से भी टायर परचेज करिए, कहीं पर भी आप जाकर आपके टायर में डैमेज होने पर, कटने फटने पर आप अपने टायर्स का क्लेम ले सकते हैं, टायर चेंज करा सकते हैं। ये ब्रिजस्टोन टायर्स की अनकंडीशनल Warranty है। मैं एक बात और आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, जब भी आप अपने टायर्स का क्लेम लेते हैं, आपको उस टायर का उस समय तक जितना डिप्रिसिएशन होता है, जितना टायर आपका घिसा होता है, घिसाई का पैसा आपको ज़रूर देना पड़ता है। क्योंकि जो हमारा टायर होता है ये जब रोड कॉन्टेक्ट एरिया में चलता है, आता है, इसमें रोड कॉन्टेक्ट एरिया और टायर के बीच में फ्रिक्शन जनरेट होता है। आपका, आपके टायर की घिसाई होती है, टायर का डैमेज होना, कटना फटना कंपनी की इसमें कोई गलती नहीं होती है। फिर भी कंपनी आपका पूरी तरीके से सपोर्ट करती है। उस समय तक जितना आप यूज किए होते हैं, आपको अपने यूज का ही पैसा देना पड़ता है, बाकी कंपनी उसका वियर करती है। आपको उस दिन नया टायर मिल जाता है और उस दिन से फिर से आपको तीन साल की अनकंडीशनल Warranty मिल जाती है। दोस्तों, ये ब्रिजस्टोन टायर्स की अनकंडीशनल Warranty पॉलिसी होती है जो तीन साल के लिए वैलिड होती है और सिक्सटी परसेंट गोटी की घिसाई तक वैलिड है, जो पहले हो जाए। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी टायर ब्रिजस्टोन का लिए और आप में रनिंग आपकी बहुत ज़्यादा है, साल भर में, छः महीने में, दो साल में आप अगर सिक्सटी परसेंट से अधिक टायर आपका घिस गया है तीन साल के अंदर, अगर उसके बाद आपका टायर डैमेज होता है, कटता है, फटता है, तो वो अनकंडीशनल Warranty के अंतर्गत चेंज नहीं होगा। क्योंकि ये चीज़ें, ये बातें आपको पूरी तरीके से समझना ज़रूरी ज़रूरी है। दोस्तों, मैं आपको बताऊं, ब्रिजस्टोन कंपनी दुनिया का नंबर वन टायर ब्रांड है। इसके टायर्स की रनिंग लाइफ सबसे अधिक होती है, सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल टायर होता है, सबसे अधिक इसकी ड्यूरेबिलिटी होती है। दोस्तों, एक पॉइंट मैं आपको अपनी तरफ से और बताना चाहता हूं, अगर आपको आपके टायर्स की रनिंग लाइफ सबसे ज़्यादा लेना है, क्योंकि ये भी बहुत शिकायत आती है कि वो ब्रिजस्टोन नहीं, कोई भी दुनिया का टायर हो, अगर आपको टायर्स की रनिंग लाइफ आपको कम मिल रही है, उसका सीधा सीधा आप एक जान जाइए, कोई ना कोई आपकी गाड़ी में अलाइनमेंट, बैलेंसिंग या कैम्बर कैस्टर से रिलेटेड टेक्निकल इशू ज़रूर है। आपके टायर्स की रनिंग लाइफ अधिक लेने के लिए आपको हर पाँच हज़ार किलोमीटर पर आपकी गाड़ी का अलाइनमेंट, दस हज़ार किलोमीटर तक आपकी गाड़ी का व्हील बैलेंसिंग कराना चाहिए, आपके टायर्स में नाइट्रोजन एयर का यूज करना चाहिए। इससे आपके टायर्स की रनिंग लाइफ इंक्रीज होगी। दोस्तों दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें ज़रूर समझ में आई होंगी। अगर आपको ब्रिजस्टोन टायर्स की Warranty claim से रिलेटेड किसी भी तरीके से कोई असुविधा हो रही हो या कोई प्रॉब्लम हो रही हो या आपको मेरी बातों में कुछ ऐसी हैं जो ना समझ में आई हो, आप मुझे कमेंट में ज़रूर जो है शेयर कर सकते हैं। मैं इसका आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.